Hello everyone, I welcome you back in my YouTube channel Live for Physical Education. आज हम जो डिस्कस करेंगे वो है method to develop endurance. Endurance को कौन कौन से मेथड से हम लोग डेवलप कर सकते हैं। So we have three methods, continuous training method, interval training method and fartlek training method. तो Continuous training method मैंने अपने लास्ट वीडियो में ये चीज़ डिस्कस करी है, तो आज हम लोग करेंगे interval training method. So interval training method, जैसे कि इसके नाम से ही हमें आ, समझ में आ रहा है, सजेस्ट हो रहा है कि इंटरवल वो ट्रेनिंग मेथड जहाँ पे इंटरवल होंगे। इससे पहले हम कंटिन्यूस की बात कर रहे थे तो वहाँ पे कंटिन्यूसली ट्रेनिंग करते हैं, लेकिन इसमें क्या है, इंटरवल में ट्रेनिंग में इंटरवल होता है या गैप होता है। तो देखते हैं क्या है ये। Bikila introduce this training method in 1920। जो बिकिला थे इन्होंने ये ट्रेनिंग मेथड इंट्रोड्यूस किया था कब, 1920 में। So basically this training method is based upon effort and recovery principle. किस पे चलता है ये, एफर्ट और रिकवरी। पहले आप अपना एफर्ट डालो, उसके बाद थोड़ा आपको आप रिकवरी करो, फिर दोबारा एफर्ट डालो और रिकवरी करो। तो जब आप एफर्ट डालोगे तो आपकी ट्रेनिंग प्रोसेस कंटिन्यूसली चल रही है, और रिकवरी करोगे इट मीन्स रिकवरी कब करोगे, जब आपको गैप मिलेगा, रेस्ट मिलेगा, इंटरवल मिलेगा। तो वही है ये interval training method. So exercise are done at relatively high high intensity with intervals of incomplete recovery. कहने का मतलब है आप कोई भी ट्रेनिंग कर रहे हो, कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो, अपनी इंटेंसिटी थोड़ा हाई रखोगे क्योंकि आपको ऑलरेडी गैप मिलेगा बाद में। आप इंटेंसिटी स्पीड या लो तब रखते हो जब आपको कोई गैप नहीं मिलता। तो आपको आपकी स्पीड या इंटेंसिटी जब आप कोई एक्सरसाइज कर रहे हो वो थोड़ा हाई रखनी है, अप रखनी है विद इंटरवल्स। और बाद में आपको क्या मिलेगा, इंटरवल मिलेगा, गैप मिलेगा, रेस्ट मिलेगा। किस तरीके का रेस्ट, इनकम्प्लीट रेस्ट, रिकवरी। मतलब कहने का मतलब ये है कि रेस्ट आपको पूरा नहीं मिलेगा, आप पूरा आराम से रेस्ट करो, थोड़ा गैप देंगे आपको, वो डिपेंड करता है एक्सरसाइज के टाइम पे। In this method the heart beat should go up to 180 beats per minute. जब आप इंटरवल ट्रेनिंग में परफॉर्म करते हो एक्सरसाइजेज या ट्रेनिंग, तो जो आपकी हार्ट बीट है वो कहाँ तक जानी चाहिए, 180 बीट्स। 180 बीट्स जाएगी तो वो बेटर आपके लिए हार्ट रेट अच्छी होगी और आपकी लंग्स के लिए, कार्डियोवास्कुलर के लिए भी ठीक होगा। And then interval should be given. उसके बाद जब आपने एक्सरसाइज कर लिया, आपकी हार्ट बीट 180 चले गई है, उसके बाद आपको रेस्ट दिया जाएगा, गैप दिया जाएगा, इंटरवल दिया जाएगा, ताकि आपकी जो हार्ट बीट है वो नॉर्मल कंडीशन पे आ जाए। Normal condition in the sense according to exercise. तो आपकी हार्ट बीट कितने पे आ जाएगी, 120 टू 130 पर बीट्स मिनट। ये कब आएगी, जब इंटरवल होगा। After this activity should be started again. इस इसके होने के बाद आपको दोबारा से अपनी एक्टिविटी को स्टार्ट करना है। इंटरवल ट्रेनिंग मतलब ये नहीं होता कि आपने एक बार एक्सरसाइज करी और रेस्ट ले लिया, फिर आपकी ट्रेनिंग खत्म, फिर दोबारा आपको एक्टिविटी स्टार्ट करनी पड़ती है, फिर दोबारा रेस्ट मिलेगा, फिर एक्टिविटी स्टार्ट करनी पड़ती है, फिर दोबारा रेस्ट मिलेगा, जो आपका ट्रेनिंग प्रोसेस है। Interval training method, the total workout to be performed is splitted और डिवाइडेड इनटू स्मॉल पीरियड्स। जब आपकी एक्सरसाइज है या आपकी ट्रेनिंग पीरियड है, उसको हम लोग छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं कि पहले आपको दो मिनट तक रनिंग करनी है, फिर आपको रेस्ट मिलेगा, फिर एक मिनट तक फिर रेस्ट मिलेगा। सपोज एक एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, जैसे आप पुशअप्स कर रहे हो तो आपको पहले ट्वेंटी करोगे, फिर रेस्ट मिलेगा, फिर आप उसको इंक्रीज़ करोगे या लेस करना है, डिपेंड करता है इंडिविजुअल के ऊपर। मतलब कोई भी ट्रेनिंग मेथड है वहाँ पे गैप होना चाहिए।
These periods are performed with certain speeds और इंटरवल और रेस्ट। और जो स्मॉल पीरियड आप स्प्लिट कर रहे हो, जो आप स्मॉल स्मॉल पीरियड्स बना रहे हो, तो इन पीरियड्स में ये पीरियड्स क्या स्पीड उसमें इंटेंसिटी होनी चाहिए, सर्टेन स्पीड से। ऐसा नहीं कि आपने कोई काम किया एक इंटेंसिटी से फिर आप उसको बाद में करो दूसरी इंटेंसिटी से, तो उसका इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। The total work is performed in intervals and incomplete rest is given in the between each interval or workout. तो जो हम परफॉर्म कर रहे हैं एक्सरसाइज और ट्रेनिंग वो इंटरवल के बेस पे चलती है। आपको पहले इतना टाइम शेड्यूल मिलेगा, इंटरवल मिलेगा, गैप मिलेगा, रेस्ट मिलेगा, फिर दोबारा आपको करना है। और जो रेस्ट है आपका, गैप है, वो इनकम्प्लीट होगा। इनकम्प्लीट मतलब पूरा आराम का, पूरा आराम आपको उसमें नहीं करना है। थोड़ी देर का रेस्ट मिलेगा, एक मिनट का, कुछ सेकंड्स का या फिर दो मिनट का, तो उस बेस पे हम लोग उसको कंप्लीट करेंगे। तो इसलिए यहाँ पे इनकम्प्लीट रेस्ट लेगा। अगर कंप्लीट रेस्ट कर लोगे तो आपको एक्सरसाइज करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो यहाँ पे मेंशन है ये चीज़। देखो पहले इसमें वर्क वर्कआउट होगा, फिर हमें रेस्ट मिलेगा, फिर वर्कआउट होगा, फिर रेस्ट मिलेगा, फिर वर्कआउट होगा, फिर रेस्ट मिलेगा। वो डिपेंड करता है आपकी ट्रेनिंग किस तरीके की है। तो ये इस प्रोसेस पे interval training method हमारा। अगर हम बात करते हैं हम next advantages of interval training method. Advantages क्या क्या हैं इसके? More workout can be performed in a short duration. आप थोड़े टाइम में ज़्यादा वर्कआउट कर लेते हो। सपोज आपका ट्रेनिंग है तो आप रिकवरी या रेस्ट से पहले आप वर्कआउट कर लेते हो तो कुछ टाइम तक का, तो थोड़े टाइम में आपने ज़्यादा वर्कआउट कर लिया, इंटेंसिटी ज़्यादा होती है तो वर्कआउट भी ज़्यादा होगा। It is more beneficial for respiratory and circulatory system. देखो सिंपल सी चीज़ है, ट्रेनिंग मेथड किसका पार्ट है? Endurance का। जब आप Endurance से एक्टिविटीज़ रिलेटेड कोई भी एक्टिविटीज़ करोगे तो जो डायरेक्टली इंपैक्ट है आपका सर्कुलेटरी सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम पे पड़ता है या कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे डायरेक्टली पड़ेगा। They can be train both at the same time. Again वही बात चल रही है, जब कार्डियो रेस्पिरेटरी की बात हो, हार्ट और लंग्स दोनों होंगे तो उसका जो इम्पैक्ट है ट्रेनिंग का वो डायरेक्ट इस पर पड़ेगा। अगर आप चाहे कंटिन्यूस करते हो, चाहे इंटरवल चलते हो या कोई और Endurance की प्रोसेस को अगर आप अडॉप्ट करते हो तो डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ेगा आपका रेस्पिरेटरी और सर्कुलेटरी सिस्टम पे। ये तो एडवांटेज है इसका। The progress of athlete can be measured easily. अगर हम देखें, हम कोई एक्सरसाइज करते हैं या कोई ट्रेनिंग कर रहे हैं, उसके बाद हम थोड़ा रेस्ट ले रहे हैं, हमारे बॉडी में रिकवरी हो रही है, तो हम उस टाइम को नोट कर सकते हैं कि हाँ हमने इतनी परफॉर्मेंस दी है। फिर दोबारा से रेस्ट के बाद अगर आप दोबारा उस चीज़ करते हो तो आप कंपेयर करते हो, कंपेयर कर सकते हो उस चीज़ को। तो रिजल्ट को जो कम टाइम में कंपेयर करना, रिजल्ट निकालना, ये भी इसका एक एडवांटेज है। जबकि कंटिन्यूस में ऐसा नहीं होता, कंटिन्यूस में लंबा चलता है, पंद्रह बीस मिनट को एक्सरसाइज कर रहे हो तो रिजल्ट भी उसका पंद्रह बीस मिनट बाद पता चलेगा। So it gives the progress of the athlete can be measured easily. It gives the better result in a short time. Come time में रिजल्ट आ जाता है आपके पास, ये भी ठीक है। It means an athlete achieve his or peak performance in a short time. Come time में आपका रिजल्ट आ रहा है तो आप कंपेयर कर सकते हो कि आपकी पीक परफॉर्मेंस कब आ रही है या कब आएगी। Athlete gets a fair judgement easily. Athlete का जो जजमेंट है उनको मिल जाता है ईजिली। कैसे? अगर आप छोटे छोटे टाइम के या कम टाइम की एक्सरसाइज कर रहे हो, ट्रेनिंग कर रहे हो, तो आपका रिजल्ट मिलता रहता है, तो आप जज कर सकते हो हाँ मुझे नेक्स्ट टाइम में अपना ये ज़्यादा परफॉर्मेंस करना है, मुझे नेक्स्ट टाइम में ये थोड़ा कम परफॉर्मेंस करना है, इस पर ज़्यादा ध्यान देना है, तो जजमेंट ईजिली वहाँ पे हो जाता है।
So suggestion can be given by a coach to athlete during recovery phase regarding any fault. Suppose आपने मान लो कि 10 मिनट कोई एक्सरसाइज करी, फिर आपको रेस्ट दिया गया है 5 मिनट का, देन रिकवरी आपकी हो रही है, तो उस टाइम पे जो आप गलती कर रहे हो, जो आपका कोच है वो आपको सजेशन दे सकते हैं कि आप इस चीज़ को और अच्छे से करो, या ये आपकी फॉल्ट दिख रही है इसको आप ठीक करो। तो हमें जल्दी से इसका रिजल्ट भी मिलेगा और कोचेज़ की जो सजेशन है वो मिलेगी। फिर आप जब रेस्ट के बाद दोबारा से उस एक्टिविटी को अगेन कंटिन्यू करोगे तो वहाँ पे आप उन चीज़ों को अप्लाई कर सकते हो कि हाँ मुझे ये चीज़ नहीं करनी है, यहाँ पे ये करनी है। अगर सपोज रनिंग कर रहे हो तो आपके आर्म प्रॉपर तरीके से स्विंग नहीं हो रहे हैं, बॉडी थोड़ा स्ट्रेट रह रही है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अलग अलग हम ट्रेनिंग की बात करते हैं, मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। Patience can be increase in athletes, और जब इंटरवल ट्रेनिंग आप करते रहते हो तो पेशेंस इंक्रीज होता है क्योंकि आप शॉर्ट शॉर्ट टाइम में दोबारा दोबारा उसको करोगे। अब बात करते हैं हम लोग disadvantage of interval training method. So disadvantages are top performance comes before competition and can not remain up to the competition time. जो इंटरवल ट्रेनिंग का एक प्रोसेस, जो ये प्रोसेस है, इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारा परफॉर्मेंस है, टॉप परफॉर्मेंस है, वो ट्रेनिंग के टाइम पे ही आ जाती है, और जब भी टॉप परफॉर्मेंस आती है तो ज़्यादा देर तक हम उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं तो उसको, इसलिए इन्होंने कहा कि can not remain up to the competition time. जब आपका असल में असली मैच होगा या कंपटीशन होगा तो वहाँ पे वो चीज़ टॉप परफॉर्मेंस आना थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। जब आप बार बार कोई चीज़ को रेगुलरली परफॉर्म कर रहे हो तो आपकी टॉप टॉप परफॉर्मेंस वहीं आ जाती है, तो ऐसा हो सकता है। There are more chances of injuries. जब आप एक एक्टिविटी को बार बार परफॉर्मेंस अगेन रिपीट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं इंजरी होने के चांसेस भी हैं, क्योंकि कंटिन्यूस में आप एक ही बार करोगे फिर आराम से रेस्ट करोगे तो उसमें इंजरी चलो नहीं हुई ठीक मानते हैं। आपने इंटरवल ट्रेनिंग की अगर हम बात करें तो आप थोड़ी देर एक्टिविटी करोगे, ट्रेनिंग करोगे, फिर रेस्ट करोगे, तो फिर दोबारा से एक्टिविटी करोगे तो एक बार आप इंजर्ड नहीं हुए, बाद में दोबारा होने के चांसेस हैं, फिर आप दोबारा उसको कंटिन्यू कर रहे हो फिर होने के चांसेस, फिर रेस्ट किया फिर दोबारा करोगे, तो ऐसे चांसेस जरूरी नहीं है कि इंजरी हो जाएगी, बट हम लोग डिसएडवांटेज की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं इंजरीज पे भी उसका इम्पैक्ट पड़ता है, तो इंजरी होने के चांसेस बढ़ जाती हैं। So these are the advantage and disadvantages of interval training method. और क्या होता है इंटरवल ट्रेनिंग, मैंने आपको बताया, सिंपल सी देखो चीज़ है, इंटरवल, उसको पता है आप कोई भी काम कर रहे हो उसमें गैप ले रहे हो, इंटरवल ले रहे हो। आपने एक्सरसाइज करी, इंटरवल मिला आपको, गैप मिला, रेस्ट मिला, रेस्ट करने के बाद आपकी बॉडी ने रिकवरी कर ली है, तो रिकवरी करने के बाद आप फिर दोबारा उस चीज़ को परफॉर्म करोगे, फिर रेस्ट मिलेगा, रिकवरी करेगी आपकी बॉडी, फिर दोबारा परफॉर्म करोगे। सो यही क्या है हमारी interval training method है।